हाँ जी, स्वागत है आप सभी का चाय और Code में। उम्मीद करता हूँ चाय आपकी रेडी होगी क्योंकि Code हमारे पास रेडी है। तो देखिए, javascript के अंदर ये जो मेमोरी और थ्रेड्स का गेम है ना, ये तो डिफ़िकल्ट है और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन इतना भी कॉम्प्लेक्स नहीं है कि मेरे को कुछ एक घंटे का या तीन घंटे का वीडियो बनाना पड़े। अगर आसानी से समझाया जाए तो इतना भी डिफ़िकल्ट नहीं है। और क्योंकि आप आए हैं इस चैनल पे और आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है, तो अच्छी बात यह है कि अब मैं इसको आसान भाषा में आपको समझा सकता हूँ। तो इस वीडियो में मैं फोकस करूंगा मेमोरी के ऊपर कि javascript के अंदर मेमोरी कैसे वर्क करती है। और घबराइए मत, कोई डिफ़िकल्ट नहीं है, बहुत ईजी सा है। इन सब चीज़ों की जो शुरुआत है वो कुछ अर्ली लैंग्वेजेस से हुई थी। जब आप स्टार्टिंग के लैंग्वेजेस को देखेंगे जो कि अर्ली डेज में काम होता था, जैसे कि सी वगैरह, तो वहाँ पे क्या है कि मेमोरी को रिजर्व करना और मेमोरी को फ्री करना दोनों ही आपका काम है एज ए प्रोग्रामर। तो coding लिखते हैं उससे पहले तो सोचना पड़ता है कि कहाँ पे मेमोरी स्पेस देंगे, कितना मेमोरी स्पेस देंगे। और इससे भी पुरानी अगर लैंग्वेजेस में जाएं, असेंबली वगैरह में, तो पूछिए मत कितना डिफिकल्ट था जहाँ मुझे Code लिखना पड़ता था। लेकिन आज की जो मॉडर्न लैंग्वेजेस है, जैसे कि javascript वगैरह हो गई है या मिड मॉडर्न लैंग्वेज, वहाँ पे आपको मेमोरी का इतना कंट्रोल नहीं दिया जाता है। ऑटोमेटिक गार्बेज कलेक्शन वगैरह ये सब चीज़ें होती है। तो ये सब तो हम अभी नहीं देखेंगे, ये सब बाकी बात की बातें हैं। अभी देखते हैं कि ये जो मेमोरी एलोकेशन है और ये सारा जो कहानी है वो कैसे होती है javascript के अंदर। ये कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो आपके आगे भी काम आएंगे, ऑफकोर्स इंटरव्यू में तो पूछे ही जाते हैं। तो चलिए आपको अभी एक बेसिक सा बात बताता हूँ। तो हमने पिछले लेक्चर में देखा कि दो टाइप की हमारे पास मेमोरीज अवेलेबल है और डेटा टाइप्स अवेलेबल है। तो फर्स्ट तो था हमारे पास जो था प्रिमिटिव टाइप, और जो सेकंड था वो था नॉन प्रिमिटिव टाइप या फिर रेफरेंस टाइप। ठीक है, इतना तो हमें समझ में आ गया। अब जो मेमोरी है यहाँ पे वो भी मैं इसी फाइल के अंदर यहाँ पे लिखूंगा और इसी फाइल के अंदर यूज़ करेंगे ताकि ज़्यादा फाइल्स ना क्रिएट हो और इसी समरी के अंदर हमें समझ में आ जाए कि मेमोरीज किस तरह की है और कैसे काम करती है। तो मेमोरीज जो है वो यहाँ पे दो टाइप की मेमोरीज हैं। एक है आपके पास Stack मेमोरी और दूसरी है आपके पास Heap मेमोरी। अब ये क्या है, कैसे दिखती है, क्यों काम करती है, इन सब में नहीं जाएंगे हम। सिर्फ आपको बेसिक सा एक डायग्राम भी समझा दूंगा किस तरह से होता है। अभी क्या करना है, हमें सबसे पहले करना है कि आपकी Stack कहाँ पे यूज़ होती है और Heap कहाँ पे यूज़ होती है। तो जितने भी आपको मैंने प्रिमिटिव टाइप बताए थे वहाँ सब जगह Stack मेमोरी यूज़ होती है। सिंपल, कोई डिफिकल्ट था ही नहीं। जो Heap मेमोरी है वहाँ पे आपके जितने भी नॉन प्रिमिटिव टाइप हैं वहाँ पे आपकी सिंपली Heap मेमोरी यूज़ होती है। अब कैसी दिखती क्या दिखती है उसका काम अभी करते हैं। अब इतना सा आप याद रखिएगा कि जब भी Stack मेमोरी यूज़ होती है इसका मतलब क्या है कि आपको जो जो भी आपने वेरिएबल डिक्लेयर करा उसका आपको एक कॉपी मिलता है। और जब भी एक मेमोरी Heap के अंदर डिफाइन होती है या कोई ऑब्जेक्ट या कुछ भी Heap के अंदर चला जाता है तो वहाँ से आपको मिलता है रेफरेंस ओरिजिनल वैल्यू का। तो जो भी चेंज करेंगे वो ओरिजिनल वैल्यू में चेंज होगा। अच्छा, अब इसका एग्जाम्पल तो देना ज़रूरी है, ऑब्वियस सी बात है। तो एग्जाम्पल यहाँ पे हम इसका एक बेसिक सा लेते हैं। तो सपोज़ करिए कि हमने यहाँ पे एक आ, कोई वैल्यू लिया, जैसे कि लेट एंड माय यूट्यूब नेम और इसको हमने वैल्यू दी यहाँ पे। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम दूसरे चैनल का नाम है <laughs> तो हितेश चौधरी डॉट कॉम ठीक है, ये हमने वैल्यू दी यहाँ पे। अब अभी हमने सीखा कि जितनी भी प्रिमिटिव वैल्यूज़ हैं ये सब जाएगी Stack के अंदर। अब मैं आपको इसको थोड़ा सा डायग्राम के थ्रू भी आपको समझा देता हूँ। तो Stack जो होता है वो बहुत ईजी सा है। ये आपके कुछ Stack हो गए। अब इसके अंदर आप इसको कॉपी कर लीजिए। Stack को याद रखना बहुत आसान है, एक के ऊपर एक जो है वो Stack है। हालांकि मेमोरी में कुछ इस तरह से एग्जैक्ट नहीं होता है, बट फिर भी ठीक है, काफ़ी आसानी से समझ में आ जाता है। ये हो गया हमारे पास Stack और ये हो गया हमारे पास Heap, ठीक है। तो इसको हम वैल्यूज़ भी लिख लेते हैं यहाँ पे। तो इसको तो मैंने बोला Heap और यहाँ पे इसको बोल दिया ऑब्वियस सी बात है Stack, ठीक है। अब जैसे मैंने एक वेरिएबल डिक्लेयर करा, इस वेरिएबल का मैंने नाम दिया माई यूट्यूब नेम। तो मैंने बताया आपको कि ये क्या है, प्रिमिटिव टाइप। तो ये कहाँ पे जाएगा, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे दिया तो माई यूट्यूब नेम चला गया यहाँ पे। अब इसके अंदर जो भी वैल्यू है वो ऑब्वियस सी बात है चेंज होती रहती है, या उसका जो भी है तो वैल्यू यहाँ पे चेंज होती रहती है इस तरह से। तो अभी मैं आपको इसका एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि अब किस तरह से हम इसको वैल्यू को चेंज करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे आते हैं कि एक वैल्यू लेते हैं <clears throat> लेट अनदर नेम, और उसके अंदर हमने कहा कि आप एंटर कर दो ये माई यूट्यूब नेम, ठीक है। तो अभी क्या होगा, इस अनदर नेम के अंदर जो भी वैल्यू होगी वो क्या है, हितेश चौधरी डॉट कॉम। एक बार कॉन्सोल लॉग कर लेते हैं ताकि सबको क्लियरिटी आ जाए। तो हमने कहा कि ठीक है, एक बार अनदर नेम का आप मुझे वैल्यू बता दो कितना है। तो सेव करते हैं और इसको रन कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो नोड और ज़ीरो वन बेसिक्स के अंदर डेटा टाइप्स, ठीक है। तो हमें पता लग गया इसके अंदर वैल्यू यही है, ठीक है, बड़ी आसान सी बात है। लेकिन अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे जाता हूँ और बोलता हूँ कि ये जो अनदर नेम है, अनदर नेम, इसके अंदर वैल्यू अब चेंज कर देते हैं। तो नया चैनल स्टार्ट करा है तो उसी का वैल्यू लेंगे, चाय और Code. तो अभी क्या है कि हमने अनदर नेम के अंदर वैल्यू चेंज कर दी। तो आप सोच रहे होंगे कि अनदर नेम के अंदर अभी वैल्यू क्या है, चाय और Code है, लेकिन ये जो रेफरेंस है हमने तो इसी का दिया था, तो माई यूट्यूब नेम के अंदर क्या वैल्यू होगी? यही पे सबसे बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। तो अब हम क्या करते हैं, इसको डुप्लीकेट करते हैं और दोनों का वैल्यू देखते हैं कि माई यूट्यूब नेम के अंदर क्या वैल्यू है और अनदर नेम के अंदर क्या वैल्यू है, और यहीं से आपको सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि माई यूट्यूब नेम के अंदर अभी भी वैल्यू जो है वो है पुरानी ही वैल्यू, और जो अनदर नेम है उसकी वैल्यू चेंज हो गई। तो हुआ क्या यहाँ पे कि ये जो अनदर नेम है इसका वैल्यू आया यहाँ पे, तो ठीक है आपने वैल्यू लिख दिया यहाँ पे। तो जब भी आपने बोला कि नहीं अनदर नेम के अंदर जो वैल्यू है वो यहीं से जाएगी, तो एक्चुअली में आपको इसकी वैल्यू नहीं दी जाती, इसका एक कॉपी दिया जाता है आपको। अब आपने चेंज क्या करा कॉपी के अंदर, तो ओरिजिनल वैल्यू थोड़ी ना चेंज होगी, कॉपी ही चेंज होगा। बड़ी ही सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे एक छोटा सा एडवांस डेटा टाइप भी मैं यहाँ पे लेता हूँ ताकि आपको और थोड़ी सी वैल्यू समझ में आ जाए। तो यहाँ पे मैं लेता हूँ एक यूज़र, जैसा कि लास्ट वीडियो में बताया था यहाँ था ऑब्जेक्ट। अब इस यूज़र के अंदर बहुत सारी डिटेल हो सकती है, जैसे कि उसका ईमेल हो सकता है, तो user at Google dot com.
और उसके पास कोई यूपीआई आईडी भी हो सकता है। यूपीआई इंडिया के अंदर आप सभी को पता है एक यूपीआई पेमेंट मेथड है, तो user at the rate Y B L something like that इसका यूपीआई आईडी है। ठीक है, इतना तो समझ में आ गया। या इसको हम नाम दे देते हैं यूज़र वन, थोड़ा आसान रहेगा समझने के लिए। तो अब मैंने आपको क्या बताया था कि जितना भी नॉन प्रिमिटिव टाइप है वो कहाँ जाते हैं, Heap के अंदर। और Heap से जब आप वापस से रेफरेंस लेते हैं तो कॉपी नहीं मिलता है, ओरिजिनल वैल्यू का रेफरेंस मिलता है। तो क्या होगा कि ये जितना भी है ये कॉपी होगा और जाएगा कहाँ पे, इस Heap के अंदर। ठीक है, Heap के अंदर चला गया। अब आप इस, आपको इस नाम क्या दिया आपने, आपने कहा कि यूज़र वन है, तो ठीक है यूज़र वन। अब यूज़र वन के अंदर क्या हुआ कि आपने जब इसको बोला तो इसको रेफरेंस मिला डायरेक्ट यहाँ पे। ठीक है, अब मैंने कहा कि काम कीजिए, मुझे एक और वैल्यू दीजिए, लेट यूज़र टू, थोड़ा सा नाम की कमी पड़ रही है अभी तो प्लीज़ एडजस्ट कीजिए। और मैंने कहा इसके अंदर वैल्यू दीजिए मुझे यूज़र वन से। तो अब यूज़र टू को जो वैल्यू मिलता है वो एक्चुअली में क्या होता है, वेरिएबल तो डिक्लेयर होता है, ठीक है, यहीं पे डिक्लेयर होता है, लेकिन जो वैल्यू आपको मिलती है वो आपको कहाँ से मिलेगी, वापस से इसी का ही रेफरेंस मिलेगा आपको। लेकिन पुराने वाले में हमें क्या हो रहा था कि आपको एक कॉपी दी जा रही थी इसी की, तो आपको रेफरेंस नहीं मिल रहा था, कॉपी मिल रही थी। तो अभी हमें पता है कि अगर मैं यूज़र टू से कोई भी वैल्यू चेंज करूंगा यहाँ पे तो रेफरेंस तो एक ही चीज़ का है, तो वो भी वैल्यू चेंज होगी। एक बार उसको करके भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम गए, सीधा मैंने बोला कि एक काम करो, यूज़र टू के अंदर आ, हम क्या करते हैं, ईमेल चेंज करेंगे, तो डॉट ईमेल से आप उसको एक्सेस करते हो। ऑब्जेक्ट्स के अंदर इसी तरह से हम एक्सेस करते हैं, आगे चल के और भी डिटेल बताऊंगा ऑब्जेक्ट्स के बारे में, बट जितनी भी इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं, ईमेल, यूपीआई, डॉट वैल्यू से आप एक्सेस कर सकते हो। तो यूज़र टू का ईमेल है, मैंने उससे कहा क्या कि ये user at the rate Google dot com मत करो, इसको एक काम करो, इसको Hitesh at the rate Google dot com, official email नहीं है मेरा, गूगल में जॉब भी नहीं कर रहे हैं, पर अब वैल्यू क्या आएगी। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर हम कॉन्सोल डॉट लॉग करें यूज़र वन डॉट ईमेल का और इसका एक कॉपी लें और बोलें कि मुझे टू का भी देखना है, तो अब क्या मिलेगा रिजल्ट के अंदर, यही सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है। अगर आपको ये डायग्राम समझ में आए कि दोनों को सेम ही रेफरेंस मिलता है Heap के अंदर, Heap के अंदर जो भी जाएगा उसका रेफरेंस ही मिलता है, तो आपको पता लगेगा कि दोनों के अंदर वैल्यू जो है अभी वो चेंज हो जाएगी। तो एक बार रन करके देखते हैं, तो हमें पता है दोनों के अंदर वैल्यू सेम आई है, एग्जैक्ट सी। तो इतनी सी ही कहानी है आपकी, जितनी भी मेमोरी के रिगार्डिंग कहानी है, Heap के रिगार्डिंग, Stack के रिगार्डिंग, वो सब इतना ही है। हालांकि इसको और डिटेल में जाया जा सकता है और इसको कॉम्प्लेक्स किया जा सकता है, बट क्यों ही बिना मतलब कॉम्प्लेक्स करना। आए हैं, आसानी से सीखना चाहते हैं, ईजीली सीखना चाहते हैं तो वही करेंगे। तो समराइज़ कर देता हूँ कि जितने भी आपके प्रिमिटिव वैल्यूज़ हैं, आपके नंबर्स हो गए, बूलियंस हो गए, ये सब जाते हैं Stack के अंदर। और Stack के अंदर जब भी आपको एक चीज़ लेंगे तो आपको उसका एक कॉपी ही मिलता है। लेकिन यहाँ पे जब आप Heap के अंदर कुछ भी वैल्यूज़ रखते हैं तो आपको उसका रेफरेंस मिलता है। रेफरेंस से मेरा तात्पर्य ये है कि आपको एक्चुअली जो भी चेंजेस आप करते हैं, जो भी अपडेट करते हैं, वो ओरिजिनल वैल्यू के अंदर ही करते हैं। तो I think आप सभी को समझ में आ गया होगा कि ये जो Stack और Heap memory का जो कॉन्सेप्ट है javascript में इतना भी डिफिकल्ट नहीं है जितना लोग कहते हैं। आगे भी इसी तरह से कॉन्सेप्ट को आसान करेंगे क्योंकि आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है सिर्फ इसीलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।